नमस्कार दोस्तों, हरियाणा सरकार के द्वारा एक और बड़ी घोषणा की वीडियो जो है वो आज आपके बीच में लेकर आया हूँ। BPL Ration Card वालों के लिए ज़रूरी सूचना। जी हाँ दोस्तों, BPL Ration Card जितने भी बने हुए हैं उन सभी के लिए यहाँ पर इस महीने राशन को लेकर बड़ी अपडेट आई है। 6 दिसंबर 2024 को एक नया आदेश जो है वो जारी किया गया है, इसको लेकर लेटर भी जारी हुआ है। तो क्या है पूरी अपडेट, कंप्लीट जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से निवेदन करेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हरियाणा से जुड़ी हर ताज़ा अपडेट समय पर पाने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कोई नई वीडियो नया अपडेट आता है तो उसका नोटिफिकेशन जो है वो आपको समय पर मिलता रहे। तो जो अपडेट है ये सीधा आपको इस पर ले चलता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इस अपडेट में क्या बताया गया है कि 31 तक डिपो में मिलेगा नवंबर का बकाया सरसों सूरजमुखी तेल। खाद्य आपूर्ति विभाग ने जो है वो जारी किया नोटिफिकेशन। यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नवंबर का बकाया सरसों और सूरजमुखी का तेल है वो आपको यहाँ पर जारी किया जाएगा 31 दिसंबर तक। और इसका भी नोटिफिकेशन जो है वो खाद्य आपूर्ति विभाग ने जो है वो जारी भी कर दिया। एक बार पूरी अपडेट भी पढ़ लेते हैं, इस अपडेट में क्या बताया गया है। हरियाणा के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री राजेश नागर जी के निर्देश पर किन्हीं कारणों से नवंबर में वंचित रह गए लोगों को 31 दिसंबर तक राशन डिपो में खाना बनाने का सरसों अथवा सूरजमुखी तेल मिलेगा। इस बारे में खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। वहीं राशन डिपों के संचालकों को भी इस बारे में व्यवस्था बनाने के आदेश जो हैं वो जारी हुए हैं। राज्य मंत्री ने कहा है कि शिकायत मिल रही थी कि प्रदेश के कुछ जिलों में नवंबर का राशन जो है वो तेल नहीं मिल रहा है। हैफेड और कॉन्फेड को निर्देश जारी किए गए हैं कि वह भरपूर मात्रा में राशन डिपो में तेल भिजवाएं। इसके साथ ही डिपो होल्डर को भी निर्देश जारी किए गए हैं, जहां भी नवंबर माह का तेल नहीं मिला वह नवंबर दिसंबर दोनों महीने का तेल वितरित करें। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ऐसे परिवार जिन परिवारों को नवंबर महीने का तेल अगर जारी नहीं किया गया है तो ऐसे परिवार जो है अब दिसंबर महीने में अपना सरसों का तेल या फिर जो सूरजमुखी का तेल है वो ले पाएंगे। क्योंकि यहाँ पर जो है पीछे नवंबर मंथ में जो है वो काफ़ी परिवार ऐसे थे जिनको सरसों का तेल नहीं मिल पाया था। तो इसको लेकर विभाग ने नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया है कि आप अपने सरसों का तेल जो है वो दिसंबर महीने में भी आप ले पाएंगे। 31 दिसंबर तक जो इसके आदेश जारी किए गए हैं और डिपो होल्डरों को भी इसकी जानकारी जो है वो दे दी गई है। तो फिलहाल के लिए बस यही जो अपडेट थी वो आपके साथ शेयर करनी थी। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।